हेलो दोस्तों फ्वागत मेरी यूटूब चैनल वेकेंसी लट में तो दोस्तों इस वीडियो में हम फिखने वाले हैं कि आप उत्तर प्रदेफ पावर कार्परेशन लिमिटेड जूनियर इंजीनियर का फॉर्म कैसे भरफ़कते हैं जलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं तो सबस्ते पहले आपको उत्तर प्रदेफ पावर कार्परेशन लिमिटेड की ओफिस्यल वेफाइट में आ जाना है और कुछी इस प्रकार का इंटरफेस आपको खोल लेना है ठीक है अब आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले जाना है यहां पाफ NBA पर क्लिक करना है यदि आप आलरेडी रजिस्टर यहां पास post code अपने अब भर जाएगा, यहां पास अपना candidate का full name बरना है, यहां पास mobile number बरना है, यहां पास confirm mobile number बरना है, और यहां पास email address, और यहां पास confirm email id यहां पास भर देना है, और जो एक application आपको दिख रहा है, आपको इसको यहां पास भर देना है, और finally submit पर click कर दे ना है ठीक है और आपके पास क्या आएगा एक पासवर्ड आएगा आपके कांटेक्ट नंबर पे आएगा या जीमेल आईडी पर तो आपको उसको सेव कर लेना है और क्लिक कर रखेंगे जब आप सम्मिट पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार के इंटरफेस कुलेगा और आपको यहाँ पास पे अपलिकेशन नंबर मिल जाएगा और आपका पासवर्ड जो है तो आपके मूबाल नंबर पे भेज दिया जाएगा आप यहाँ बेट कर फकते हैं आपके यहाँ दो तीन मिनट में पासवर्ड आ जाएगा आपके mobile नमबर में ठीक है अब आपको करना क्या है यहाँ पास logout की बटन पर क्लिक करना है अब यहाँ पास से candidate को login करना है ठीक है आप यहाँ पास अपनी user ID और यहाँ पास password डाल कर login पर क्लिक करके आगे जा सकते हैं जैसे ही आप login पर क्लिक करते हैं तो फिर फिर कुछ इस प्रकार के interface फूल जाएगा अब आपको क्या करना है यहाँ क्लिक here to application पर क्लिक करना है कुछ loading लेगा आपको wait यहाँ पास करना है फिर इसको close कर देना है अब आपको यहाँ पास से क्या आप उत्तर प्रदेश के निवाफी है यदी है तो yes कर दीजे नहीं तो no कर दीजे ठीक यहाँ पास से आपको gender select करना है यहाँ पास से category यहाँ date of birth आपको select करनी है तो आपको यहाँ पास से have you completed apprenticeship under the apprenticeship act 1951 यदी आप yes करते हैं तो आपको यहाँ पास से starting date भरनी है और यहाँ पास in date भरनी है कि आपने किन-किन तारीकों के बीच apprenticeship training की है ठीक है यदी आपने नहीं की है तो no कर दीजे यहाँ पास और आपको यहाँ पास personal detail आप click करना है ठीक है अब यहाँ पास father's name भरना है यहाँ पास mother's name यहाँ पास अपना status देना है ठीक है और यहाँ पास nationality यहाँ पास अपना धार नंबर भरना है contact detail भरी रहेगी आपको यहाँ पास से address line भरना है ठीक है और यहाँ से state जीसे state से आप बिलोंग करते हैं आप यहाँ भर दीजे country यहाँ पास select कर दीजे district आपको यहाँ पास select करना है और आपको यहाँ पास से pin code भरना है और यदि आपका present address permanent address frame to frame है तो आप यहाँ पास shift पे click कर दीजे और यहाँ save और next की button पे click करके आँगे जा सकते हैं ऐसे ही आप save और next पे button पे click करेंगे आपका qualification detail वाला option enable हो जाएगा आपको यहाँ पास 10th की जानकारी यहाँ पास भरना है और आपको यहाँ पास 12th की जानकारी तो 10th में यहाँ पास अपने board का नाम भरना है यहाँ पास this school का नाम भरना है यहाँ पास subject combination यहाँ पास भरना है year of passing यहाँ पास आपको भर देना है e-ra, passing, इहां पाफ फE फेलक्ट्ट करना है, किस फ़ाल आपने पास किया है, percentage अप मार्क से यहाँ फिलक्ट भर दीजेए, ठीक है? अब यहाँ पाफ इआपको diploma details देना है, यहाँ पाफ इडिगरी का नाम यहाँ पाफ इस फिलक्ट करना है, और आपको Save और Next की बटन पे क्लिक करके आँगे चले जाना जो जो subject आपके थे आप यहाँ पास भर दीजे या तो आप All General Subject यहाँ पास लिख कर इसको भर सकते हैं ठीक है अब आपको यहाँ पास Save and Next की बटन पे क्लिक कर देना है ठीक है तो कुछ इस प्रकार का Interface खुलेगा अब आपको यहाँ पास Total Feast के बारे में बताया जाएगा ठीक है और यहाँ पास Document अप्लोड करना है यहाँ पास से आपको Click Here to अप्लोड करना है फोटो और यहाँ पास से क्या Fignature अप्लोड करना है ठीक है और यहाँ पास Fignature अप्लोड करना है Fignature जो है तो 30KB फे जादा नहीं होना चाहिए ठीक है उफी प्रकार जैसे हमने फोटो अप्लोड की है वैसे ही आप इसको Fignature अप्लोड कर फकते हैं अब आपको यहाँ पास यह भर देना है यह जो Capture दिया हुआ आपको यहाँ पास भर देना है और आपको यहाँ पास I Agree पर क्लिक करके Submit कर देना है ठीक है तो कुछ इस प्रकार आप खौर में इसका भर फकते हैं